सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई है कुछ मैंने इंटर्विउस पड़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभ मैं आपको बताऊंगी के मुवी माफिया ने नाख की सिर्फ उनको बैंड किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटिलिंग कैसे कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइंड आइटम आप इसले हैं क्योंकि आप जब जूठ लिखना होता है आप आपको के अंगेस्ट को इलीगल एक्शन नहीं लिए सकता क्योंकि आपको तो नाम ही नहीं लिखा मगर उसकी जो डिस्क्रिप्शन होती है जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के गुंगराले बाल है जिसको नैशनल आवर्ड मिला हुआ है साइकॉर्ट 2019 को मुंबई मिरर लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषान ने सकांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 अक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुषान ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीटू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी ना इमोशनल साइकोलोजिकल लिंचिंग को जनलिजम कहते हैं मेरे बारे मैं अज तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सुषान तरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस जनलिस्स को कांफरेंट किया आपको बता है उसी राचार सीनियर जनलिस् की फिल्म को बैंग किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तीन हजार जनलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पे केस करने की कोशिश की कि मगर एक महीने बाद हो गाइब हो गए मेरी फिल्म रिलीज हो गाइब हो गए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियात पर खड़ा है और कभी आवास नहीं आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड पिसके बारे में यह तो यह अन्याय का फंदा किसी दिन के बच्चों के गले में लटका मिलेगा अपकी गले में लटका मिलेगा इसलिए जब तालियां बजेगी और सीठियां बजेगी तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी